मासी, रंजू बहन की बहू सृष्टि बहुत संस्कारी थी। दोनों सास बहू बड़े प्यार से रहती और मिलजुल कर घर का काम करती थी। पर ये बात कईयों को तो अच्छी लगती, <laughs> लेकिन कई लोगों को तो जलन का कारण बन गई थी। एक दिन सृष्टि से मिलने उसकी सहेली घर आती है।
अरे सृष्टि, तू तो बड़ी अच्छी लग रही है। यहाँ तो घर का सारा काम करते करते हालत ही खराब हो जाती है। अपने ऊपर ध्यान देने का वक्त ही नहीं मिलता। तू तो बड़ी किस्मत वाली है।
सृष्टि इस बात से हमेशा खुश रहती थी कि उसे एक अच्छा ससुराल मिला है। लेकिन एक दिन रंजू बहन की दूर की मौसी उसके साथ रहने आती है।
अरे तू क्यों सारा दिन घर का काम करती है? बहू को बोला कर, घर का काम किया करे।
<laughs> अरे है तो वो भी बेटी की तरह ही ना, और मिलजुल कर काम जल्दी हो जाता है।
तू तो बड़ी सीधी है, देख कैसे मटक मटक के सारे घर में घूमती है तेरी बहू। मेरी बहू होती तो इस वक्त मेरा पैर दबाती। क्या ये तेरे पैर दबाती है?
अ, पैर तो कभी नहीं दबाए इसने मेरे। ये सुनकर रंजना मौसी समझ जाती है कि उसने अपना काम कर दिया। अब जल्दी सास बहू में जंग होगी। मौसी मुस्कुराती हुई वहां से निकल जाती है। एक दिन रंजना मौसी सृष्टि से कहती है,
तुम्हारे कान के झुमके तो बड़े सुंदर लग रहे हैं, जरूर तुम्हारी सास ने दिए होंगे।
नहीं नहीं मौसी, मेरी माँ ने दिए हैं।
अच्छा, फिर तेरी सास मुझे क्यों कह रही थी कि ये झुमके उसने तुम्हें दिए हैं? उसे झूठ नहीं बोलना चाहिए था। वैसे तुम्हारी सास ये भी कह रही थी कि तुम्हें खाना बनाना नहीं आता, तभी उस बेचारी को सारा दिन तुम्हारे साथ काम करने के लिए किचन में लगना पड़ता है।
ऐसी तो कोई बात नहीं है, मुझे खाना बनाना नहीं आता। अरे मैंने तो खुद उन्हें खाना बनाना सिखाया है मौसी। रंजना मौसी वहां से चली जाती हैं। किचन में सृष्टि खाना बना रही होती है कि तभी उसकी सास वहां आ जाती है और वो कहती है, आज मेरे पैर में बहुत दर्द है, खाना तू ही बना ले। और वैसे भी मैंने सुना है कि मुझे खाना बनाना तो तूने सिखाया है। हाँ माँ जी, सुना तो आपने सही है। वैसे मैंने भी बहुत कुछ सुना है, लेकिन क्या बोलूं। दोनों सास बहू को झगड़ते देख बाहर खड़ी रंजना मौसी मुस्कुराने लगती है।
बड़ी आई थी प्यार से रहने वाली, इन्हें कोई बताए सास कभी माँ नहीं बन सकती और ना ही कभी बहू बेटी। <laughs> शाम को रंजना मौसी सृष्टि को बुलाती है। अरे सृष्टि बेटा, जरा एक कप चाय तो दे दे। मौसी, चाय आप माँ जी से ही ले लीजिए, मैं किचन में पैर भी नहीं रखूँगी। वैसे भी मुझे कहाँ आता है चाय बनाना। तभी वहाँ रंजू आ जाती है। वो सृष्टि के बात सुन लेती है।
हाँ हाँ बहुरानी, तुझे तो कुछ नहीं आता। रंजना तो तू एक काम कर, तू ही चाय बना ले। और हाँ सृष्टि को भी चाय दे देना। इसे क्या लगता है, ये चाय नहीं बनाएगी तो क्या हम चाय नहीं पिएँगे? अरे हम पिएँगे भी और पिलाएँगे भी।
रंजना मौसी थक कर उठती है। ठीक है अरे रंजू दीदी, आप जैसा बोले। रंजना चाय बनाकर लाती है और सोफे पर बैठी सृष्टि और रंजू को चाय देती है। अच्छा, मैं थोड़ा मंदिर तक जा रही हूँ, रात में देर हो जाएगी आने में। रंजना देर रात घर आती है तो सृष्टि को आवाज़ लगाती है। अरे बहू रानी, कुछ खाने को तो दे दे, बहुत ज़ोर से भूख लगी है। मैंने कोई खाना वाना नहीं बनाया मौसी, वैसे भी आपकी बहन तो कहती है ना कि मुझे खाना बनाना आता ही नहीं। हे भगवान, अब यह फिर से ना शुरू हो जाए। तभी वहाँ रंजू आ जाती है।
रंजू, आज खाना तुम ही बना लो और हाँ थोड़ा खाना सृष्टि को भी दे देना ताकि इसे भी पता चले कि हमारे यहाँ खाने का स्वाद क्या होता है।
रंजना बेचारी किचन में जाकर पूरे घर का खाना बनाती है। जब वो खाना बनाकर बाहर निकलती है तो सास बहू टेबल पर बैठकर उसका इंतज़ार कर रही होती हैं।
लाओ लाओ रंजू, जल्दी खाना लाओ, बहुत ज़ोर की भूख लगी है।
सास बहू खाना खाकर अपने अपने कमरे में चली जाती है। अगले दिन सुबह रंजू रंजना के कमरे में जाती है।
अरे रंजू, अभी तक सो रही हो? जरा नाश्ता तो बना दो। तुम्हें तो पता है ना कि बहू आजकल किचन में पाँव भी नहीं रखती। पता नहीं किसने उसके कान भरे हैं। चलो अब उठो और नाश्ता बनाओ। और हाँ, सृष्टि को भी दे देना खाने के लिए। अरे उसे भी तो पता चले कि हमारे घर का नाश्ता कैसा होता है। <laughs> मैं नीचे जा रही हूँ, जरा जल्दी वक्त पर आ जाना। हाँ।
रंजना नीचे उतरती है और उसके हाथ में सूटकेस होता है।
अरे रंजू, कहाँ जा रही हो? नाश्ता नहीं बनाओगी?
अरे मौसी, बहुत ज़ोर की भूख लगी है, नाश्ता अभी तक नहीं बना। अरे मैं कुछ नहीं बनाऊँगी, मैं तो घर जा रही हूँ। तुम सास बहू के चक्कर में मेरी तो कमर ही टूट गई। अरे अरे मौसी, कहाँ जा रही हो? तुम चली जाओगी तो हम सास बहू को खाना कौन खिलाएगा? रंजना मौसी भागते हुए कहती है, अरे मेरे बस की नहीं है, मुझे माफ़ करो, मैंने तो गलती कर दी तुम दोनों के बीच में झगड़ा लगाकर।
रंजना मौसी के जाने के बाद रंजू सृष्टि से कहती है,
बढ़िया आई थी हमारे बीच लड़ाई लगवाने वाली। अरे कौन कहता है कि सास माँ और बहू बेटी नहीं बन सकती।
सही कह रही है माँ, अगर ऐसे भड़काने वाले लोगों से दूर रहा जाए तो हर सास माँ और हर बहू बेटी बन सकती है।